तीन सीटें किसी गरीब दुसाध दलित अनुसूचित जाति को दे करके सदन में भेजने का काम करेंगे और करेंगे तो मैं इनका chirag paswan का एजेंट बनने के लिए तैयार। हाँ, मैं एजेंट हूं nitish kumar जी का। chirag paswan एंड परिवार पार्टी ने क्या दिया है बिहार के पासवानों को? jitan ram manjhi ने क्या दिया है बिहार के मांझी भाई समाजों को? महादलित से मुख्यमंत्री, पहला मुख्यमंत्री अगर किसी ने दिया बिहार को, उसका नाम nitish kumar है। chirag paswan भी मूर्ति लगाए तो अपना पिताजी का लगाया हाजीपुर में। झूठ मूठ के द्वेषता फैलाने वाला ने chirag paswan ये द्वेषता फैला करके nitish kumar जी को बदनाम कर रहे हैं। ये जो दलित नेता संघ, भाजपा और अमित शाह मोदी का पैर पूजन करने में लगा हुआ है, वो दलित हितैषी कभी नहीं हो सकता। जहां यादव, कुर्मी, कहार और दुसाध की लड़ाई होगा, वहां जाइएगा चिराग भाई।
दलित महादलित वोटरों को एकजुट करने के लिए nitish kumar की पार्टी ने एक बड़ी रणनीति बनाई है। इस रणनीति के तहत 5 नवंबर को, यानी कि आगामी 5 नवंबर को राजधानी पटना के वेटनरी ग्राउंड में जो है एक बड़ी जनसभा का आयोजन किया गया है, जिसका नाम भीम संसद रखा गया है। जिस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के तौर पर बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar खुद होंगे। पार्टी के सेकेंड थर्ड लेवल के जो नेता है वो भी उस मंच पर मौजूद रहेंगे। सवाल है कि क्या nitish kumar इस भीम संसद के जरिए chirag paswan या फिर jitan ram manjhi जैसे नेताओं को डैमेज कर पाएंगे? क्योंकि अब तक ऐसा माहौल बनता आया है कि दलित महादलित के नेता जो है यही लोग हैं। मेरे साथ दलित के युवा नेता इंजीनियर राजकुमार पासवान जी है। क्या लगता है कि nitish kumar ने जो भीम संसद बुलाया है, इसका असर इन नेताओं पर भी पड़ेगा जिनका नाम हम लोग ले रहे हैं, जैसे चिराग है, जैसे मांझी हैं, इन पर पड़ेगा नकारात्मक असर या सकारात्मक असर?
देखिए, सबसे पहले समझने की जरूरत है कि भीम संसद, अ, प्रोग्राम करने का एक मकसद है और वो एक सही दिशा में है। जो बिहार के सम्माननीय मुख्यमंत्री nitish kumar जी ने जो बिहार के अनुसूचित जाति जनजाति यूं कहे कि जो गरीब शोषित तबका भी है, मतलब कि दबा कुचला भी है, उसको भी ऊपर लाने की पहल अगर बिहार में किसी ने किया तो उसका नाम nitish kumar है। ये लोग जो राजनीति करने वाले लोग, जो तथाकथित अपने आप को दलित नेता कहते हैं, जो चांदी का चम्मच लेकर पैदा हुए, और ये मांझी, jitan ram manjhi जी, ऐसे नेता लोग सिर्फ दिखावा किया और परिवारवाद से बाहर नहीं निकले, अपने समाज के लिए, जाति के लिए कुछ नहीं किया। सुनिए साहब, दलित महादलित जब हुआ तो दलित महादलित जिस समय हुआ उस समय भी उनकी nitish kumar जी की पहल थी क्या कि जो जिसको फायदा नहीं मिल पाया है, जो दलित शोषित वंचित लोग बहुत गरीब है, नीचे है, उसको ऊपर लाने की पहल है। लेकिन देखा कि उसमें पासवानों को नुकसान हो रहा है तो फिर से दलित महादलित खत्म करके अनुसूचित जाति जनजाति बनाने का काम किए। आज इसमें हम लोग लगातार उस मांग को करते रहे और ये मलाई खाने वाले लोग, chirag paswan जैसे लोग, आपको बता दूं कि कहते हैं ये लोग कि दलित महादलित हमारे पास है, उसका वोट बैंक का मालिक मैं हूं, लेकिन सच्चाई ये है कि वोट बैंक इनके पास नहीं है, खिसक चुका है। और राजकुमार पासवान जैसे लोग, बिहार के सम्मानीय मुख्यमंत्री जैसे लोग, आ, आप महादलित से महादलित से मुख्यमंत्री, पहला मुख्यमंत्री अगर किसी ने दिया बिहार को, उसका नाम nitish kumar है। तो कौन दिया? वो nitish kumar दिए। और किसको किसको लाया आगे? एक गरीब मांझी समाज के बेटा को, jitan ram manjhi जी को। कल तक उनको कोई नहीं जानता था, वो उनको ला करके बिहार के कुर्सी पे बैठा के ताज दिया। और आपको बता दूं कि सम्मानीय ये जो स्वर्गीय रामविलास पासवान जी हैं, हमारे आदरणीय पिता तुल्य, उनको भी बिहार का मुख्यमंत्री बनाना चाहते थे 2005 में, लेकिन वो केंद्र की राजनीति chirag paswan और उनकी मां नहीं चाहती थी कि रामविलास जी बिहार का मुख्यमंत्री बने। वो देश के प्रधानमंत्री का सपना संजोगे हुए थे और वह बिहार को छोड़ करके और केंद्र भाग गए।
ये सवाल है कि आखिर क्यों और कैसे जो है वो, चाहे वो पासवान समाज हो या फिर jitan ram manjhi का समाज हो, वो nitish kumar के भीम संसद में आएंगे और क्यों आएंगे, क्यों वोट करेंगे, ये भी तो एक बड़ा सवाल है। काम क्या किया nitish kumar इन लोगों के लिए, क्योंकि आप पासवान समाज से हैं और पासवान को लेकर कहा जाता है कि चिराग सर्वमान्य नेता है पासवान समाज, उनके पिता पहले थे, अब वो हो गए हैं।
देखिए, आप लोग कहते हैं कि चिराग सर्वमान्य नेता हैं, लेकिन सच्चाई हकीकत को जानने की जरूरत है कि अनुसूचित जाति जनजाति दलितों का नेता अगर बिहार में कोई है तो उसका नाम nitish kumar है। nitish kumar जी ने बिहार के आवाम को, बिहार के को दिया है। सुन लीजिए, आज जो दलित की बेटियां साइकिल पे चढ़ करके स्कूल जाती है, वो किसने दिया? समझे? आज दलितों को मनरेगा में काम मिलता है, वो किसने दिया? nitish kumar ने दिया। ये वहां का जमुई का आप दलितों की हालात देखिए, आप यहाँ का ये jitan ram manjhi के क्षेत्र के दलितों का हालात देखिए, और दलित लोग भी जानते हैं कि ये अपना दुकान चला रहे हैं, ये व्यापारी हैं और व्यापार हो चुके हैं ये लोग।
तीन चार वो काम हमको गिना दीजिए तो हम भी समझेंगे इस बात को कि भाई पासवानों के लिए क्या किया nitish kumar,
देखिए, पासवानों के लिए किया है, बता रहा हूं, सबसे बड़ा चीज जो दिया है nitish kumar ने बिहार में, ये दिया है कि जो पंचायती राज है, पंचायती राज व्यवस्था में अगर मुखिया, सरपंच, वार्ड काउंसलर, वार्ड सदस्य, जिला पार्षद अगर बन रहा है ना कोई, तो देन nitish kumar जी किया है।
क्या किया है?
और नहीं तो अगर 50% आरक्षण नहीं दिए होते ना, तो दुसाध, पासवान, अनुसूचित जाति, जनजाति, मांझी का बेटा, ये लोग मुखिया, सरपंच, जिला पार्षद नहीं बन पाते कभी। सपना ही था। पहले कहाँ जाते थे? मुखिया कोई ठाकुर जी हैं, कोई शर्मा जी हैं, कोई झा जी हैं, कोई दुसाध नहीं दिखता था। वो रामविलास पासवान जी का देन नहीं है, ये nitish kumar जी का देन है। और ये पहला काम हो गया। दुसाधों का देवता का अगर सबसे बड़ा मूर्ति किसी ने पटना में स्थापित किया है, पटना की इको पार्क में, वो nitish kumar जी का देन है। ये लोगों ने क्या किया भाई? chirag paswan भी मूर्ति लगाए तो अपना पिताजी का लगाया, हाजीपुर में लगाया है क्या उन्होंने? समाज हित में कोई काम किया है? ये मोकामा का जो राजकीय चौहरमल मंदिर है, और वहाँ जो मेला लगता है, उस मेला को भी राजकीय मेला अगर का दर्जा देने वाला अगर कोई है तो nitish kumar जी देने वाले हैं, समझे? तो ये लोग सब सिर्फ झूठ मूठ के द्वेषता फैलाने वाला ने chirag paswan, ये द्वेषता फैला करके nitish kumar जी को बदनाम कर रहे हैं। ये
फिर, फिर का है पासवान नाराज क्यों होता है भाई? पासवान chirag paswan को वोट करता है, chirag paswan को नेता मानता है, nitish kumar से गुस्सा रहता है सब।
देखिए, दलित महादलित का परिभाषा को समझ नहीं पाए और उस दलित महादलित खेल में सबसे ज्यादा रामविलास पासवान और उनके परिवार को फायदा हुआ। और nitish kumar जी क्या अपने परिवार को आगे लाए क्या? कभी नहीं लाए। ये कब वो हमेशा सभी जाति सभी धर्म के लोगों को टिकट देते हैं। और इनको तो घर में सात प्रतिशत जो पासवान का ताकत है, उस ताकत पे छह या सात सीटें मिलते हैं, लेकिन साहब तीन गो अपने घर में और बाकी सीटें टॉफी पे बेच देते हैं।
तो मतलब क्या होता है?
टॉफी मतलब समझिए, टॉफी लेते हैं तब टिकट देते हैं, बढ़िया बढ़िया टॉफी मिलता है, बैग भरा हुआ टॉफी मिलता है।
मतलब आपको लगता है कि nitish kumar, आप कह रहे हैं कि nitish kumar खूब काम किए, खूब काम किए, खूब काम किए, ये भीम संसद से उनकी पार्टी को फायदा मिलेगा?
आ, एकदम बिल्कुल मिलना चाहिए। अगर कोई बिहार में विकल्प नहीं है दलितों के पास, अनुसूचित जाति जनजाति के पास, ये जो ले जा रहे हैं ना, क्या नाम है, jitan ram manjhi और chirag paswan, जिस जंगल में, जिस संघ भाजपा के गोद में, तो आपको बता दूं कि जो दलित नेता जो दलित नेता संघ, भाजपा और अमित शाह मोदी का पैर पूजन करने में लगा हुआ है, वो दलित हितैषी कभी नहीं हो सकता, अंबेडकरवादी कभी नहीं हो सकता और दलित का उत्थान करने वाला नेता कभी नहीं हो सकता। वो अगर भागीदारी जब तक सुनिश्चित नहीं है, nitish kumar जी दलित महादलित हो चाहे अनुसूचित जाति जनजाति के लोग हों, उन सभी को बराबर भागीदारी दिया, हक दिया, हक दिलाने का काम किया है। साहब, ये chirag paswan जी बोचहा विधानसभा में की बेटी एक मुजफ्फरपुर में रहती थी, मेडिकल की तैयारी करती थी, उसका सामंतवादियों ने रेप कर दिया, रेप करके हत्या कर दिया, फिर भी अभी तक वहां नहीं गए हैं। क्यों नहीं गए हैं? जहां यादव, कुर्मी, कहार और दुसाध की लड़ाई होगा वहां जाइएगा चिराग भाई, वहां सिर्फ हाथ हिला ले जाइएगा। तो बीजेपी भी बखूबी तरह से जानती है कि chirag paswan सिर्फ बोनट पे बैठ करके हाथ हिलाने वाला नेता है, उनके पास वोट नहीं है। अब आपको ले चलते हैं तारापुर, आपको ले चलते हैं कुशेश्वर स्थान, जहां उनके, उनके पिताजी का ननिहाल रहा है और राष्ट्रीय नेता स्वर्गीय रामविलास पासवान जी रहे। वहां पे chirag paswan जी लड़े अकेले, तो पांच हजार भी वोट नहीं मिले साहब, लगभग पांच हजार मिला
अकेले। तो आप पासवानों की आबादी तो अच्छी खासी है,
साहब। पासवानों का गढ़ है कुशेश्वर स्थान, ननिहाल है।
रामविलास पासवान का ननिहाल है वो,
देखिए कुशेश्वर स्थान, ये रोसड़ा चले जाइए, खगड़िया चले जाइए, अलौली चले जाइए, समस्तीपुर, कल्याणपुर चले जाइए, पासवानों का गढ़ है, समझे भाई। ऐसा थोड़ी है कि हम क्षेत्र नहीं घूमते हैं, घूमते हैं। और वहां पे इनके कैंडिडेट का जमानत जब्त हो जाता है तो ये काहे का नेता है। दूसरा आपको बताते हैं कि इनका संसदीय क्षेत्र है कहाँ, ये जमुई, जमुई में विधानसभा तारापुर, वहां लड़े, वहां जमानत जब्त हो गया इनके कैंडिडेट का।
जमुई तारापुर।
तो ये काहे का नेता भाई, इनके पास कहाँ है पासवानों का वोट? अगर पासवान का वोट होता सात प्रतिशत का ठेकेदार बनते हैं तो बताए ना। सुनिए, आज जो सभी जाति में, सभी धर्म में, और अब पासवानों में भी, दलितों में भी, मांझी में भी बौद्धिक समझ रखने वाले, समझे, सोशल मीडिया पे पढ़ने वाले और ये जानने वाले कि मेरा संवैधानिक अधिकार क्या है, कौन नेता मेरे लिए बात कर रहा, कौन मेरा काम कर रहा, कौन मेरी बातों को सदन में उठा रहा है, वैसे नेता के चेहरा को जानते हैं, पहचानते हैं। वैसे में हमारे समाज के बुद्धिजीवी भाई लोग भी हैं। और भैया चंद पैसे पे और चंद कुछ कुछ चीजों पे अंधभक्त लोग हो जाते हैं। चिराग भैया जिंदाबाद कुछ लोग कर रहे हैं, लेकिन उन, उनके पिताजी को भी अगर नौकरी ना देने वाला कोई अगर आदमी है तो उनके पिताजी हैं chirag paswan के पिताजी। नहीं तो उनके जो आज चिराग भैया जिंदाबाद कर रहे हैं ना, उनके पिता को नौकरी दे देते रेलवे में, टेलीकम्युनिकेशन में, ये दूरसंचार मंत्रालय, योजना विभाग में, कोल एंड माइंस में, और भी बहुत सारे मंत्रालय मिला था उनको, समझे साहब। ये खाद आपूर्ति में, फर्टिलाइजर में साहब कितने नौ बार मंत्री बने ये, नौ बार मतलब कि नौ लाख पासवानों का कल्याण हो सकता था, नहीं किया इन लोगों ने। आज झूठ मूठ का ये लोग जिंदाबाद करता है। तो इसलिए बौद्धिक समझ वाले युवा नौजवान समझ रहे हैं कि हमको किस दिशा में जाना। इसलिए भीम संवाद जो है nitish kumar जी का, वो बिल्कुल सफल सफल होगा, सुपर डुपर हिट होगा और उनके साथ ही बिहार का दलित चलना चाहेगी। केंद्र भी ठग रही है पांच किलो अनाज पे, और कैसा अनाज मिल रहा है? घटिया अनाज मिल रहा है। इसलिए बिहार का दलित पिछड़ा और शोषित वंचित, खास करके मेरा पासवान भाई लोग समझदार हैं। राजकुमार पासवान को अनदेखी करना हर एक गठबंधन के लिए भारी पड़ेगा। इसलिए हम, मुझे टिकट मुझे टिकट महागठबंधन दे या ना दे, अपने गठबंधन में लाए या ना लाए, लेकिन बाबा साहब के विचारों को जमीन पे, पटल पे पेश करने का काम किया nitish kumar जी। इसलिए मैं उनका विचारों से सहमत रहता हूं, समर्थन करता हूं और मैं उनका हनुमान मा, मानता हूं, मैं कि मैं उनका हनुमान हूं।
इतना तारीफ आप कर रहे हैं, लोग कहते भी हैं कि आप nitish kumar के Agent हैं, क्योंकि तारीफ पर तारीफ किए जा रहे हैं आप।
आपको बिरजू जी साफ कर दूं कि हाँ, मैं Agent हूं nitish kumar जी का, इसलिए Agent हूं कि उन्होंने दिया है, काम किया है। लेकिन ये chirag paswan एंड परिवार पार्टी ने क्या दिया है बिहार के पासवानों को, दलितों को? ये jitan ram manjhi ने क्या दिया है बिहार के मांझी भाई समाजों को और अनुसूचित जाति जनजाति के लोगों को? हम Agent हैं और डंके की चोट पे कहते हैं कि इस लोकसभा चुनाव में, 24 के लोकसभा चुनाव में ये chirag paswan को छह सीटें मिलने का कवायद चल रहा है एनडीए के तरफ से। अगर एनडीए गठबंधन में छह सीटें मिलते हैं बिरजू जी, तो chirag paswan को है हिम्मत, मैं उनका Agent बनने को तैयार हूं। मैं chirag paswan का Agent बनने को तैयार हूं। अगर उनको मिलता है छह सीट तो तीन तो परिवार को लड़ेंगे, क्योंकि परिवार मोह है, परिवार से बाहर नहीं निकलेंगे। तीन परिवार में वो रखेंगे। क्या तीन सीटें किसी गरीब दुसाध दलित अनुसूचित जाति को दे करके सदन में भेजने का काम करेंगे? और करेंगे तो मैं इनका chirag paswan का Agent बनने के लिए तैयार जी हाँ।
chirag paswan के Agent बन जाएंगे आप।
देखिए, यहां पे व्यक्ति विशेष नहीं, समाज की बात है, समाज को आगे लाने की बात है। ये लोग समाज को आगे नहीं लाते, परिवार को आगे बढ़ा रहे हैं। और यही पचास साल से अमूमन देख रहा हूं मैं।
तो अब परिवारवाद नहीं चलेगा, समाजवाद चलेगा, समाज को आगे ले जाना है। किसी गरीब दुसाध को देखे देखे, हाजीपुर सीट छोड़ करके देखे, जमुई छोड़ कर देखे, चलो हाजीपुर जमुई तुम लड़ लो रे भाई, सासाराम में किसी गरीब दुसाध को दे दो, गोपालगंज किसी गरीब दुसाध को दे दो, गया किसी गरीब दुसाध को दे दो, नहीं देंगे। jitan ram manjhi भी अपने पुत्र मोह से अपने बेटा से बाहर नहीं निकल सकते, लेकिन अगर दो सीट मिलता है, एक बेटा को लड़ाइए और एक किसी गरीब मांझी को दीजिए ना भाई, गरीब मांझी को सदन में पहुंचाइए ना। आपको तो nitish kumar जी मुख्यमंत्री बना दिए, आपके बेटे को मंत्री बना दिए, आपको मंत्री बना दिए, तो आप क्यों नहीं परिवार से बाहर निकल रहे हैं मांझी साहब? क्यों नहीं बाहर निकल रहे हैं भाई chirag paswan? आप निकलिए, आ समाज हित में आप लोग का एजेंट बनने को हम तैयार हैं।
तो ये एजेंट बनने को तैयार हैं और साफ तौर पर मानना है कि nitish kumar ने अनुसूचित जाति जनजाति के लिए, दलित महादलित समाज के लिए बड़े पैमाने पर काम किया और कई कामों को इन्होंने बाकायदा गिनवाया है कि इससे समाज को कितना फायदा मिला है। लेकिन जिस नेता का जिक्र ये कर रहे हैं, चाहे वो चिराग हो या फिर मांझी, इन लोगों ने समाज को क्या दिया सिवाय समाज को बांटने और समाज से वोट लेने के अलावा। ऐसे में सवाल है कि क्या nitish kumar इस रणनीति के तहत इन दोनों नेताओं को कमज़ोर कर पाएंगे, चूँकि अब तक माहौल है। हालांकि इनका दावा है कि उन लोगों के पास ऐसी कोई वोट बैंक नहीं है। विगत कई उपचुनावों में ऐसा देखा गया है कि chirag paswan जब अकेले चुनाव लड़े तो उनकी जमानत तक जब्त हो गई, चाहे वो कुशेश्वर स्थान हो या फिर तारापुर का उपचुनाव हो। अब देखने वाली बात होगी कि पाँच तारीख को जब भी संसद बुलाया जाएगा, जब भीड़ इकट्ठा होगी, लोगों का मूड और मिजाज कैसा होगा, ये भी हम आपको दिखाएंगे। बहरहाल आपकी क्या सोच है, आप अपनी राय को कमेंट्स बॉक्स में रखिए। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।